मुझे बहुत खुशी हो रही थी कि मैंने आपको बताए मेरे ऊश्रिव यह था, कि मेरे अब भूगे जीते जी एक बार इंडिया खेलना है, वो और यहा एक सपना था तो वही बस दिमाग में चल रहा था, खुशी हो रही थी कि पहले मेरे अबभू नहीं आ रहे थे उसके बाद फिर कुछ लोगों ने उनको बोला कि आप जाओ मैज ये सबसे प्राउड मोमेंट होता है तो अब विसली उनको आना ही पड़ा क्योंकि इतनी मेहनत उन्होंने यही दिन के लिए किया है तो बस यही दिमांग में चल रहा था कि उनके सामने कैट लूँगा और वी काफी एमोशनल थे मेरे बीवी बी काफी एमोशनल थी तो मुझे बहुत अच्छा ऐसा लगा कि मेरे पर से थोड़ा सा बहुत जड़ गया जो उन्होंने मेरे मेहनत की थी इतने साल से उसको मैंने खराब होने ने दिया अब नहीं मैं अल्मोश देखा जा चार घंडे से पैड़ब करके बैठा था तो बस मैं इसी सोच्छा था कि लाइफ में इतना पेशेंस रखा हूँ थोड़ा और रखता हूं फिर उसके बाद दंदर गया थोड़ा सा इनिशली एक दो बॉल थोड़ा सा नर्वस था क्योंकि फर्स्टाम आया था लेकिन इतने अच्छी प्रेक्टिस और इतनी मेहनत है कि सब ठीक हुआ मतलब इतने टाइमों से चीज करते हुए और फिल्डर उपर थे सारे और मुझे भी मौका था और उन्हें भी मौका था उन्हें मौका था कि न्या न्या आये एक गलती करेगा विकेट मिल जाएगी और मेरे पास अपॉर्चुनेटी थी कि यह लोग मुझे आगे ही लगा क पॉक गलतीक